अभी हम सांस के रिया इससे BP का क्या रिलेशन है अलकलाइन का और एसिड का ठीक है सारे लोग ऐसे कीजिए आथ अपने आगे इस पतार अभी ऐसे मूं को लेंगे और अंदर से हवा मारिए थंडी आ रही है गरम आ रही है अभी देखिए इस पतार अचेंजे ऐसे मूगों करेंगे अगर हम थंडी सांस निकालेंगे खंडी सांस निकालेंगे तो क्या होगा बीपी जिसका लो रहता है उसका बीपी नौर्मल आएगा और अगर हम गरम सांस निकालेंगे गरम तो बीपी हाई जिसका रहता है वो दुनिया का सबसे बैस तरीका यह नीरो तरफी नहीं खो जाये इसको हजारों लाखों पेशेंट के उपर इसकी हमारे परमपुज गुरुजी ने हजारों लाखों पेशेंटों के उपर हमारे परमपुज गुरुजी ने इसकी खोज करी है दो लू भीपी वाला व्यक्ति ठीक हो जाता है उसका तुरंट नॉर्मल हो जाता है और अगर गरम सांस छोडता है इंसान मुह में से तो हाई वीपी नॉर्मल हो जाता है बहुत दुनिया का सबसे बैस तरीखा तो तो बॉडी में आगर हम थंदी समस निकाल रहे हैं तो बॉडी में उसे एसे आशेड निकल रहा है थंडा यह एसे आगर हम गरम सवा से निकाल रहा है तो अल्कलाइन निकल रही है अल्क्लाइन ओर एसिड आखो दुनिया भगवान अर्द नारु देख़ें एक अरद नाज़सर क्या है आधी काली और आधी वाइट ठीक है आधी काली और आधी सफेद काला एस्था एसिड का है और वाइट एस्था अलकलाइन का है काला एस्था एसिड का और वाइट एस्था अलकलाइन का तो हम यह जो किरिया है एसिड और अलकलाइन बोडी का एसिड हैं तो भी मार्या आ नहीं है चाहें दुनिया को भी विवेक्ति हो जाए वीवारिया आनी ही अलोचार 커al ग जब एकार जाम होगी जाए हुआ है।